गुड मॉर्निंग एस्पिरेंट, स्वागत है आप सबका Focus On Education में। मैं एजुकेटर आप सबके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट्स लेकर आई हूँ ऑन विलियम शेक्सपियर। ये आपको हेल्प करेगा TGT, PGT, DSSB या नेट के एग्ज़ाम में। इसे ज़रूर देखिए। फर्स्ट पॉइंट,
चलिए आते हैं अपने फर्स्ट पॉइंट पर। Life is a tale told by an idiot is uttered by. ये लाइन है, फेमस लाइन, ये कहाँ से ली गई है? हैमलेट के अंदर मिलती है, ओथेलो के अंदर मिलती है, किंग लियर के लिए अंदर मिलती है, या ये मैकबेथ के अंदर मिलती है? तो ये बहुत ही फेमस लाइन है कि लाइफ कैसी है, एक स्टोरी है जो कि एक इडियट के द्वारा बताई जाती है। ये लाइन जो है वो हमें मैकबेथ के अंदर मिलती है, यानी इसका करेक्ट आंसर क्या है? बी जो है इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है देखिए, cowards die many times before death appears in which of the following plays. तो ये जो लाइन है ये भी विलियम शेक्सपियर के द्वारा लिखी गई है और इनके एक बहुत ही फेमस ड्रामा में लिखी गई है, प्ले में लिखी गई है। तो ये कहाँ पे है? ये कावर्ड डाइज, जो डरपोक होते हैं वो बहुत बार मरते हैं मरने से पहले। क्या ये एंटोनियो एंड क्लियोपाट्रा के अंदर लिखी गई है? क्या ये आपके कॉर्नेलियस के अंदर लिखी गई है? जूलियस सीजर के अंदर लिखी गई है? या फिर ये हमें लाइन हेनरी फोर के अंदर देखने को मिलती है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? इसका करेक्ट आंसर जूलियस सीजर। इसमें जूलियस सीजर बता रहा होता है, बोल रहा होता है कि coward dies many times before their death. इसको याद रखिएगा, ठीक है। और ये जो नॉवेल, ये जो प्ले है वो किस कैटेगरी के अंदर आता है? तो याद रखिएगा ये जो है प्ले वो रोमन प्ले के अंदर आता है। ओके, ठीक है। चलिए आते हैं हम नेक्स्ट पॉइंट पे। नेक्स्ट पॉइंट क्या है? There is providence in the fall of sparrow occur in. ये जो लाइन है ये भी विलियम शेक्सपियर के एक फेमस प्ले में ही आई है। तो कौन सा इनका फेमस प्ले है? वॉर एंड द पीस, ये तो विलियम शेक्सपियर का है ही नहीं। ए फेयरवेल टू आर्म्स, ये भी नहीं है क्योंकि ये किसकी है? हेमिंगवे की है। हैमलेट यस है, और किंग लियर, हमारे पास दो ऑप्शन बचे। तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या है, किसमें है ये लाइन? तो ये हमें हैमलेट के अंदर देखने को मिलती है, यानी सी जो है इसका करेक्ट है, ठीक है। आप इसको ऐसे याद रखिएगा कि हैमलेट को स्पैरोज बहुत पसंद है, तो फॉल ऑफ स्पैरोज किसके अंदर आती है? हैमलेट के अंदर आती है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है? ये, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट एंड फेमस लाइन है, uneasy lies the head that wears the crown. तो ये लाइन किसके अंदर है? हेनरी सॉरी एडवर्ड सेकंड के अंदर, हेनरी फोर के अंदर, रिचर्ड थर्ड के अंदर या फिर हेनरी फाइव के अंदर। तो ये जो लाइन है ये हेनरी फोर के अंदर हमें देखने को मिलती है, यानी बी जो है इसका करेक्ट आंसर है। याद रखिएगा ये लाइन बहुत ही फेमस है, uneasy lie the head that wear the crown. ठीक, चलिए आते हैं हम, और आपको पता है ये किस किस कैटेगरी में आती है हेनरी फोर, ये इनके हिस्टोरिकल ट्रेजेडी के अंदर आती है, सॉरी हिस्टोरिकल प्ले के अंदर आती है। और मैंने हिस्टोरिकल प्ले को बहुत शॉर्ट में उनके एक साथ कलेक्ट करके आपको एक दी हुई है, आप प्लेलिस्ट में आके उसे देख सकते हो। चलिए आते हैं हम अपने नेक्स्ट पॉइंट पे। Shakespeare's play, Roman play are based on which of the following source. तो आपको पता है विलियम शेक्सपियर जो है अलग अलग सोर्स से उन्होंने अपने ड्रामा, अपने प्लेस को लिखा है। तो जो रोमन कैटेगरीज के प्लेज है जिसमें कि हमको Julius Caesar, Coriolanus, Antonio Cleopatra जैसी देखने को मिलती है, तो इसमें से कौन इनका ज़्यादातर सोर्स बनता है? क्या नॉर्थ का प्लूट, प्लूटार्च बनता है, हॉलिनसेट का क्रॉनिकल बनता है, the palace and the pleasure बनता है, या एंशिएंट टेल्स बनता है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? इसका करेक्ट आंसर है नॉर्थ का प्लूटार्क, यानी ए इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट पॉइंट है Shakespeare's English history play are the based on which of the following source. अभी मैंने आपको बताया कि इन्होंने कई कैटेगरी के के प्लेस दिखे हैं, तो हिस्टोरिकल प्लेस के अंदर किस सोर्स से मिलता है? क्या ये एंशिएंट टेल से मिलता है, नॉर्थ प्लूटार्क के अंदर मिलता है, और pleasure of palace of pleasure के अंदर मिलता है, या हॉलिनसेट क्रॉनिकल के अंदर मिलता है? तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या है? हॉलिसेट क्रॉनिकल के अंदर मिलता है। ठीक है, ये पॉइंट भी इम्पॉर्टेंट है, इसे याद रखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट क्या है देखिए, in which of the following plays of Shakespeare appears an Indian boy. Indian boy का नाम का एक कैरेक्टर है जो कि किसमें अपीयर होता है विलियम शेक्सपियर के प्ले में? क्या ये मेरीज वाइफ्स ऑफ विंडसर में आता है, लव्स लेवर्स लॉस्ट में आता है, ए मिड समर नाइट ड्रीम में आता है, या एज you like में लाइक it में आता है? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये कहीं बहुत ही बार पूछा भी गया है कई एग्जाम में। तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या है? C, a midsummer night dream में आता है। और आपको पता है मिड समर नाइट ड्रीम की सेटिंग जो है वो कहाँ है? आर्डन की फॉरेस्ट में है, तो इसे भी याद रखिएगा, इम्पॉर्टेंट है ये। ठीक है, और ये प्ले तो बहुत ही अच्छा है। नेक्स्ट पॉइंट है, who among the following said that the Shakespeare's great tragedy character is a destiny. तो ये जो कैरेक्टर इज ए डेस्टिनी इनकी ट्रेजेडी को दिया गया है। ग्रेट ट्रेजेडी कौन कौन सी है? ग्रेट ट्रेजेडी इनकी आपकी आपको हॉकम मिल जाती है, हॉकम।
come. आपको मैंने कल ही बताया था, H for Hamlet, O for Othello, K for King Lear, M for Macbeth. तो ये ग्रेट इनकी ट्रेजिडी है, फोर ट्रेजिडी, जिसमें कि जितने भी कैरेक्टर हैं उनके कैरेक्टर को कैरेक्टर इज डेस्टिनी कहा गया है। तो ये किसने कहा है? सैमुअल, डॉक्टर सैमुअल जॉनसन ने कहा है, ए सी ब्रैडले ने कहा है, टी एस इलियट ने कहा है, या S T, T S, T S Eliot या फिर कॉलरिज ने कहा है। इसका करेक्ट आंसर क्या है? इसका करेक्ट आंसर है A C Bradley. A C Bradley जो है वो इनके बहुत अच्छे क्रिटिक थे, इन्होंने कई सारे वर्क लिखे, इनके, इनके ट्रेजिडी पे वर्क लिखे और इन्होंने इनकी प्रेज भी की है, क्रिटिसाइज़ भी किया है। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इसे लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। अगर आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ शेयर कीजिए, जैसे मुझे भी Motivation मिले, क्योंकि आप लोग का देखना ही मेरा, मेरे लिए ये Motivation का काम करता है। Thank you aspirant.